omshanti. आप सबको स्वागत है। आज हम कर रहे हैं पाँच जनवरी की शुरुआत की रिकॉर्डिंग। परमात्मा से योग मतलब कनेक्शन लगाने से हम डबल लाइट हो जाते हैं। डबल लाइट मतलब कि दो तरीके से, एक तो हम सोल कॉन्शियस हो जाते हैं और दूसरा हम फरिश्ते जैसे बन जाते हैं, मतलब कि मन से बुद्धि से हल्के और हल्का स्वरूप। तो परमात्मा कहते हैं योग द्वारा ऊंची स्थिति का अनुभव करने वाले डबल लाइट फरिश्ता भवा, करने वाले डबल लाइट फरिश्ता भवा। इन दोनों का आपस में कनेक्शन है। योग करने से, परमात्मा को याद करने से हम डबल लाइट बनते हैं, डबल लाइट रहने से हम योग कर सकते हैं। ये इंटरकनेक्टेड हैं दोनों चीज़ें, बहुत ज़रूरी है। तो योग द्वारा ऊंची स्थिति का अनुभव करने वाले डबल लाइट फरिश्ता भवा। आप राजयोगी बच्चे योग में ऊंची स्थिति का अनुभव करते हो, हमें हल्का फील होता है। हठयोगी फिर शरीर को ऊंचा उठाते हैं। जो हठयोगी होते हैं उनको क्या दिखाया जाता है, वो शरीर को ऊपर उठा दिखाते हैं, ऊंची स्थिति में दिखाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट पोजेस करते हैं, है ना, सर नीचे करके पैर ऊपर कर दिया, और अलग अलग आसन दिखाते हैं, ऊंचा आसन, ऊंची स्थिति वाले आसन, और ऊंची जगह पर भी जाकर के बैठते हैं, है ना, ऊंची जगह पर जाकर के हठ योग करते हैं। आप कहाँ भी रहते ऊंची स्थिति में रहते हो, इसलिए कहते योगी ऊंचा रहते हैं। योगी जो लोग होते हैं वो ऊंचे पहाड़ी पर रहते हैं, ऊंची जगह पर जाकर रहते हैं, ऊंचा रहते हैं। वो जाकर ऊंची जगह पर रहना शुरू कर दिया। लेकिन मतलब क्या था? ऊंची स्थिति हो, ऊंचे संकल्प हो, पवित्र संकल्प हो, देव संकल्प हो, आसुरी संकल्प नहीं, अपवित्र संकल्प नहीं। तो ऊंचा मतलब कि ऊंचा सोचना, मतलब कि ऊंचे संकल्प करना, पवित्र संकल्प करना, चाहे कुछ भी हो जाए दुनिया में। आपने, आपके मन की स्थिति का स्थान ऊंचा है क्योंकि डबल लाइट बन गए। आपके मन की स्थिति का स्थान ऊंचा है क्योंकि डबल लाइट बन गए। तो मन की स्थिति अगर दुनियावी चीज़ों में फैली हुई है, क्या, कैसे, कहाँ, कब, क्यों, और हम वस्तुओं में ही, वैभवों में ही अगर हम फंसे हुए हैं तो हमारी ऊंची स्थिति बन नहीं सकती है। हमारा मन ऊंचा नहीं रह सकता, परमात्मा की याद आना मुश्किल हो जाता है। वैसे भी कहा जाता है फरिश्ते के पांव धरनी पर नहीं होते, धरनी पर नहीं होते। आपने देखा होगा फरिश्तों को हमेशा उड़ता हुआ दिखाते हैं। मतलब कि कोई भी चीज़, वस्तु, व्यक्ति, वैभव, समाज, समस्याएं, ये सारी चीज़ें फरिश्तों को खींचती नहीं है नीचे। उनको पता है हर चीज़ परमात्मा सॉल्व कर देगा, मुझे परमात्मा काम करना है, मुझे फरिश्ता बनकर के परमात्मा का कार्य करना है, सबको संदेश देना है, सेवा करनी है, और मेरा काम परमात्मा पिता कहीं ना कहीं से करवा देगा। फरिश्ता अर्थात जिसका बुद्धि रूपी पांव धरनी पर ना हो, देह भान में ना हो। देह भान मतलब देह के भान में, देह की चीज़ें, देह की वस्तुएं, देह की इच्छाएं, ये सारी चीज़ें ना हो। पुरानी दुनिया से कोई लगाव ना हो।
पुरानी दुनिया जो कि हमें आज इन आँखों से, कानों से, जो हमें त्वचा से महसूस होती है, हमारी जो ज्ञान इंद्रियाँ देखती हैं सारी चीज़ों को, पुरानी दुनिया। पुराना कहा गया है इसलिए क्योंकि एक समय पहले, कई हज़ार साल पहले दुनिया नहीं थी। तो आप सेकेंड हैंड खरीदो या फर्स्ट हैंड खरीदो, स्वर्ग, सतयुग, त्रेता फर्स्ट हैंड, द्वापर, कलयुग मतलब सेकेंड हैंड दुनिया, मतलब पुरानी दुनिया। तो पुरानी दुनिया में कितना समय रहेंगे, कितना चलेगा वो? कोई सामान भी अगर सेकेंड हैंड खरीदते तो कितना लंबा चलता है आपको पता है। हाँ, थोड़ा सा पैसे दिया है, बस काम निकल जाए। तो अभी काम चलाओ दुनिया बनी हुई है। दुनिया में बस हमें सेवा करनी है, हमें दो वक्त की रोटी चाहिए, परमात्मा के गुण गाने हैं, परमात्मा को याद करना है और आगे बढ़ते चलना है। क्योंकि जो कुछ भी हमें दिखता है इन ज्ञान इंद्रियों के द्वारा, वो कुछ समय के बाद में हो या ना हो, उसको समझने के लिए आप brahmakumaris सेंटर आएँ और इस विद्या को लें, गहराई को समझें कि परमात्मा का प्लान क्या है। इंसान का प्लान कुछ और है, लेकिन परमात्मा का प्लान कुछ और ही है। omshanti.